नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Om digital study पर। साथियों, मैं हूं राकेश सिहाग। साथियों, आज हम बात करने वाले हैं राजस्थान समसामयिकी के अंदर पार्ट नंबर छः की। इससे पहले मैं आपको पांच पार्ट करवा चुका हूं और मैंने आपको हज़ार क्वेश्चन करवाने की बात कही थी और हज़ार क्वेश्चन कंप्लीट करवाऊंगा, ठीक है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो राजस्थान समसामयिकी के जो टॉपिक हैं वो मैं आपको सारे कवर करवा दूंगा, ठीक है, पिछले डेढ़ साल के। अब आगे अगर आपके कोई एग्जाम आएगा तो उसमें कोई भी क्वेश्चन बाहर नहीं आएगा, ये मेरा दावा है आपसे। बस आप अच्छे से बने रहिए, इस क्लास का थोड़ा सहयोग करते रहिए, ठीक है। बहुत अच्छा कंटेंट आपको मिल रहा है। सुबह मेरी जो छः बजे क्लास आती है साथियों, उस छः बजे वाली क्लास को ले लिया करो। मैं आपके बारह से पंद्रह मिनट का टाइम लेता हूं और वो बारह से पंद्रह मिनट का जो टाइम होता है वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन मैं आपको करवाता हूँ। पूरे दिन की मेहनत के बाद आपको वो दस बारह क्वेश्चन करवाता हूँ जो आपकी हर प्रकार के एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आज के दिन जहां पर जीके होगा वहां पर करंट अफेयर जरूर आएगा और करंट अफेयर के अंदर इंडिया लेवल और राजस्थान लेवल दोनों में आपको करवा रहा हूं, ठीक है। चलिए, अगर आप इस चैनल पर पहली बार जुड़े तो चैनल को आप सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन को प्रेस करेंगे और साथियों इस क्लास का पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा। और इस क्लास का पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, टेलीग्राम के ऊपर आपको पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं, बात करते हैं आज के इस करंट अफेयर की पार्ट नंबर छः की। बात करते हैं एक नंबर क्वेश्चन की। तो क्वेश्चन नंबर एक है कि राजस्थान के महाविद्यालयों में शुरू किया गया अर्जुन दृष्टि कार्यक्रम का संबंध किस क्षेत्र से है? जो भी राजस्थान के जो महाविद्यालय हैं, कॉलेज हैं साथियों, उनके अंदर एक अर्जुन दृष्टि कार्यक्रम स्टार्ट किया गया था। तो ये जो अर्जुन दृष्टि कार्यक्रम है, इनका संबंध किससे है? तो इसका संबंध है साथियों खेल से, खेल क्षेत्र से इसका संबंध है। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। और जब जब भी यहाँ पर महाविद्यालय की बात आ गई तो आपका दिमाग शिक्षा की तरफ जाएगा, लेकिन शिक्षा नहीं होगा इसका करेक्ट आंसर। इसका करेक्ट आंसर आपका खेल होगा। अर्जुन दृष्टि कार्यक्रम खेल से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान के किस जिले में पहला सोलर सिस्टम प्रशिक्षण केंद्र स्थापित किया जा रहा है? राजस्थान के उस जिले का नाम आपको बताना है जिसके अंदर पहला सोलर सिस्टम प्रशिक्षण केंद्र स्थापित किया जा रहा है। तो उस जिले का नाम है साथियों बीकानेर। बीकानेर में पहला सोलर सिस्टम प्रशिक्षण केंद्र स्थापित किया जा रहा है। इंपॉर्टेंट बात है, ध्यान रखना। देखिए, केंद्रीय सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय की ओर से, यानी एमएसएमई मंत्रालय की ओर से a scheme for probation of innovation rural industry and entrepreneurship के तहत राजस्थान की एकमात्र इंजीनियरिंग कॉलेज बीकानेर को सोलर सिस्टम प्रशिक्षण केंद्र का प्रोजेक्ट दिया गया है। बड़ी इंपॉर्टेंट बात मैंने आपको बताई है। इसको किसने स्टार्ट किया है तो ध्यान रखना एमएसएमई मंत्रालय ने। एमएसएमई मंत्रालय ने इस प्रोजेक्ट को स्टार्ट किया है। कहां पर किया है? इंजीनियरिंग कॉलेज बीकानेर के अंदर। कौन सी स्कीम के तहत? उस स्कीम स्कीम का नाम आप ध्यान रखेंगे, ये scheme for probation of innovation rural industry and entrepreneurship, ये उस स्कीम का नाम है जिसके तहत इसको, इस प्रोजेक्ट को बनाया जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट है। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार की नमामि गंगे प्रोजेक्ट में तीसरे चरण के तहत राजस्थान की किस नदी को शामिल किया गया है? नमामि गंगे जो प्रोजेक्ट है साथियों, उसके तहत क्या किया जाता है, जितनी भी आपकी नदियां होती हैं उनकी सफाई की जाती है, उनको साफ किया जाता है। तो अब नमामि गंगे प्रोजेक्ट के तीसरे चरण की शुरुआत हुई है और उसमें राजस्थान की कौन सी नदी को शामिल किया गया है? तो उस नदी का नाम है चंबल। चंबल और उसकी सहायक नदियों को शामिल किया गया है नमामि गंगे प्रोजेक्ट के तीसरे चरण में। ठीक है ना, चलिए इस क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करते हैं। तो देखिए ध्यान से, केंद्र सरकार ने, केंद्र सरकार के नमामि गंगे प्रोजेक्ट में अब राजस्थान की नदियों को साफ करने का काम किया जाएगा। इसमें नमामि, नमामि गंगे प्रोजेक्ट के तीसरे चरण के तहत राजस्थान को शामिल किया गया है। राजस्थान में चंबल और उसकी सहायक नदियों की सफाई का काम अब किया जाना है इस नमामि गंगे प्रोजेक्ट के तहत। अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान में नवजात शिशु की देखभाल के लिए नवजात सुरक्षा योजना शुरू करने की घोषणा किसने की? नवजात सुरक्षा योजना शुरू करने की घोषणा किसने की है नवजात शिशुओं की देखभाल के लिए? तो इसकी जो घोषणा की है वो की है रघु शर्मा ने। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। रघु शर्मा राजस्थान के चिकित्सा मंत्री हैं। क्या है? राजस्थान के चिकित्सा मंत्री। राजस्थान के चिकित्सा मंत्री रघु शर्मा ने नवजात सुरक्षा योजना लॉन्च करने की घोषणा की है नवजात शिशुओं की देखभाल के लिए। अच्छा, अब बात आती है कलराज मिश्र की। ये क्या है? राज्यपाल हैं राजस्थान के। ये राजस्थान के राज्यपाल हैं। और अशोक गहलोत, अशोक गहलोत के पास में एक तो आपका गृह विभाग यानी गृह मंत्रालय है और एक ये क्या है, राजस्थान के सीएम है। ठीक है ना। और ये आबकारी मंत्री भी हैं, ये बात पे आपको ध्यान रखनी है, ये आबकारी मंत्री भी हैं राजस्थान के। दो तीन बातें आपको और ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में 24 घंटे चलने वाला दुनिया का पहला सोलर प्लांट बनाया गया है? राजस्थान के किस राज्य में 24 घंटे चलने वाला दुनिया का पहला सोलर प्लांट बनाया गया है? तो उसका नाम है साथियों राजस्थान। राजस्थान में भारत का एकमात्र, भारत का पहला, दुनिया का पहला, भारत का नहीं दुनिया, दुनिया का पहला ऐसा सोलर प्लांट है जो 24 घंटे चलेगा, क्योंकि सोलर प्लांट 24 घंटे चलने की संभावना बहुत कम होती है, क्योंकि रात को क्या नहीं होती, सूर्य की रोशनी नहीं होती, है ना। तो ये 24 घंटे चलेगा और दुनिया का एकमात्र है ऐसा जो 24 घंटे चलेगा, जिसका नाम भी मैं आपको बताऊंगा, उसका नाम क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन ध्यान रखना ये कहां पर बनाया गया है, राजस्थान में बनाया गया है। देखिए, राजस्थान के आबू रोड स्थित ब्रह्मा कुमारी संस्थान में दुनिया का पहला ऐसा सोलर थर्मल पावर प्लांट बना है जो 24 घंटे चलेगा। ठीक है, इस प्लांट में पहली बार parabolic reflector with fix focus तकनीक का इस्तेमाल किया गया है। ये बात इंपॉर्टेंट है साथियों, ध्यान रखना। Parabolic reflector with fix focus तकनीक का इस्तेमाल किसके अंदर किया गया है? तो ध्यान रखना इस दुनिया के पहले सोलर प्लांट में जो राजस्थान में बना है, ब्रह्मा कुमारी संस्थान में।
इस प्रोजेक्ट को नाम क्या दिया गया है? इस सोलर प्लांट को नाम दिया गया है इंडिया वन। इंडिया वन इस प्रोजेक्ट को नाम दिया गया है, ध्यान रखना। और बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको करवाया है, ध्यान रखना साथियों, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का महर्षि हरित ऋषि सम्मान किसे दिया गया था? हरित ऋषि सम्मान किसे दिया गया था? तो नीरज शर्मा को महर्षि हरित ऋषि सम्मान मिला था राजस्थान का। ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा? बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि केंद्र सरकार की डिजिटल गांव योजना में राजस्थान के किस जिले को शामिल किया गया? डिजिटल गांव योजना में केंद्र सरकार की जो डिजिटल गांव योजना है उसमें राजस्थान के किस जिले को शामिल किया गया? तो साथियों ध्यान रखना, इसमें राजस्थान के राजसमंद जिले को शामिल किया गया। राजस्थान के राजसमंद जिले को केंद्र सरकार के द्वारा डिजिटल गांव योजना के तहत शामिल किया गया। अगला है कि राजस्थान के कितने बांधों को इमरजेंसी रिस्पॉन्स सिस्टम के तहत, इमरजेंसी रिस्पॉन्स सिस्टम के तहत शामिल किया गया है। इमरजेंसी रिस्पॉन्स सिस्टम का मतलब ये है कि जितने भी आपके 100 वर्ष से उम्र से ऊपर कर चुके हैं बांध, उनका क्या किया जाएगा? पुनर्निर्माण किया जाएगा, उनकी मरम्मत की जाएगी, है ना, इस इमरजेंसी रिस्पॉन्स सिस्टम के तहत। इस इमरजेंसी रिस्पॉन्स सिस्टम में राजस्थान के कितने बांधों को शामिल किया गया है? तो राजस्थान के बांध हैं 189, राजस्थान के एक सौ नवासी बांधों को इस इमरजेंसी रिस्पॉन्स सिस्टम के तहत शामिल किया गया है। देखिए इसमें 100 साल की उम्र पार कर चुके बांध को शामिल किया गया है और सभी बांधों का बड़े स्तर पर क्या किया जाएगा? आधुनिकीकरण किया जाएगा, ठीक है, विनिर्माण किया जाएगा, ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है कि 17 फरवरी 2020 को राजस्थान में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना पर चौथे राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहां पर किया गया था? तो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का जो चौथा राष्ट्रीय सम्मेलन है उसका आयोजन 17 फरवरी 2020 को किया गया था और यह किया गया था साथियों उदयपुर के अंदर। कहां पर किया गया था? उदयपुर के अंदर किया गया था। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का चौथा राष्ट्रीय सम्मेलन उदयपुर में संपन्न हुआ था। इस सम्मेलन का आयोजन कृषि व किसान कल्याण मंत्रालय के द्वारा किया गया था। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 18 फरवरी 2016 को लॉन्च किया था। तो ये सारी बातें आपको ध्यान रखनी है, उम्मीद करता हूँ ये बात आप बिल्कुल समझ चुके होंगे। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि अमेरिकी world open water swim association ने राजस्थान के किस महिला का चयन women of the year award के लिए किया था? तो अमेरिकी world open water swim association ने राजस्थान की जो भक्ति शर्मा है उनका women of the year award के लिए चयन किया था, भक्ति शर्मा का। किसने? अमेरिकी world open water swim association ने। देखिए राजस्थान के उदयपुर की भक्ति शर्मा ने 2015 में अंटार्कटिका महासागर में एक डिग्री तापमान के बीच 1.4 मील की दूरी बावन मिनट में तैर करके विश्व का नया कीर्तिमान बनाया था और इसीलिए इन्हों इनको women of the year award के लिए चुना गया।
अगला है, राजस्थान के जयपुर में तेरहवें जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल का आयोजन कब किया गया? तो तेरहवें जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल का जो आयोजन किया गया था वो 23 से 27 फरवरी के मध्य किया गया था। 23 से 27 फरवरी 2020 के मध्य तेरहवें जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल का आयोजन किया गया। अगला क्वेश्चन है कि भारत का पहला राज्य कौन सा है जिसने सीएए के साथ ही एनपीआर में हुए संशोधन के खिलाफ संकल्प पास किया? साथियों सी डबल ए के साथ साथ एनपीआर में जो संशोधन हुआ था उसके खिलाफ संकल्प पास किया, ऐसा भारत का पहला राज्य कौन था? तो उसका नाम था राजस्थान। ऑप्शन नंबर आपका सी क्या हो जाएगा? बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, राजस्थान। देखिए 25 फरवरी 2020 को राजस्थान विधानसभा द्वारा नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ प्रस्ताव पास किया, यानी जो आपका सिटीजन अमेंडमेंट जो एक्ट था उसके खिलाफ प्रस्ताव पास किया था 25 फरवरी 2020 को राजस्थान ने। केरल और पंजाब के बाद ऐसा प्रस्ताव पास करने वाला राजस्थान तीसरा राज्य बना था। लेकिन साथियों इस सी डबल ए के साथ में एनपीआर को पास करने वाला पहला राज्य बना है भारत। लेकिन सी डबल ए को पास करने वाला तीसरा और सी डबल ए के साथ में एनपीआर को पास करने वाला पहला राज्य बना है। ये दोनों बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। वहीं राजस्थान पहला राज्य है जहां एनपीआर के संशोधन को लेकर के संकल्प पास किया गया है। अगला क्वेश्चन है कि 30 जनवरी 2020 को राजस्थान में अंतर्राष्ट्रीय खादी सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया था? तो अंतर्राष्ट्रीय खादी सम्मेलन का जो उद्घाटन किया था वो 30 जनवरी 2020 को अशोक गहलोत ने किया था। किसने किया था उद्घाटन? अशोक गहलोत ने किया था। देखिए राजस्थान सरकार द्वारा महात्मा गांधी की 150वीं जयंती के उपलक्ष्य में खादी के वैश्वीकरण पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया था और इस सम्मेलन का जो आयोजन है वो 30-31 जनवरी 2020 को किया गया था। इसका उद्घाटन किया मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने और इसका अध्यक्षता किसने की थी इस आयोजन की? तो प्रसादी लाल मीणा ने। प्रसादी लाल मीणा ने इसकी क्या की थी? अध्यक्षता की थी, ये बात ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया द्वारा वन्य जीव संरक्षण के लिए मछली अवार्ड किसे दिया गया था? डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया के द्वारा जो वन्य जीव संरक्षण मछली अवार्ड है वो किसको दिया गया था? तो भाई वो दिया गया था शंकर सिंह शेखावत और योगेश कुमार शर्मा, दोनों को दिया गया था। ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया के द्वारा वन्य जीव संरक्षण के लिए मछली अवार्ड किसे दिया गया था? शंकर सिंह शेखावत और योगेश कुमार शर्मा दोनों को दिया गया था। ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखोगे। देखिए डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया और प्रभा खेतान फाउंडेशन की ओर से, प्रभा खेतान फाउंडेशन की ओर से राज्य में वन्य जीवों के संरक्षण की दिशा में उत्कृष्ट कार्य करने वालों के लिए मछली पुरस्कार की शुरुआत की। किसके लिए? जो भी वन्य जीव संरक्षण है उनकी दिशा में उत्कृष्ट कार्य करने वालों के लिए मछली पुरस्कार की शुरुआत की थी डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया और प्रभा खेतान फाउंडेशन ने।
यह पुरस्कार संयुक्त रूप से सरिस्का की जो वाइल्ड लाइफ रेस्क्यू टीम है उसकी अगुवाई करने वाले शंकर सिंह शेखावत और सहायक वनपाल योगेश कुमार शर्मा को दिया गया। संयुक्त रूप से दिया गया था यह अवार्ड, मछली अवार्ड। ध्यान ध्यान रखोगे अच्छे से। अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान के किस मूर्तिकार को राष्ट्रीय मीरा कला सम्मान 2020 प्रदान किया गया? राष्ट्रीय मीरा कला सम्मान 2020 जो पुरस्कार किया गया था वो हिम्मत शाह को किया गया था। किसको किया गया था? हिम्मत शाह को। ये एक मूर्तिकार है राजस्थान के, ध्यान रखना। इनको राष्ट्रीय मीरा कला सम्मान पुरस्कार 2020 सम्मान किया गया, 2020 से सम्मानित इनको किया गया था। साथियों उम्मीद कर सकता हूं क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे। आज मैंने आपको 15 क्वेश्चन करवाए और ये 15 क्वेश्चन आपके लिए बड़े इंपॉर्टेंट हैं, अच्छे क्वेश्चन हैं, ध्यान रखना, ठीक है। इसका पीडीएफ आपको मिलेगा टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। Thank you, bye bye.